Namaskar dosto, मैं हूं वीरेन, अहमदाबाद गुजरात से, और आप सभी का हमारी चैनल kidney experience में स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये जो चैनल है kidney experience, वो kidney के जो kidney फेल होने के प्रॉब्लम्स होते हैं, उसका जो ट्रांसप्लांट होता है kidney transplant, उसके बारे में जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं उसके सॉल्यूशन के बारे में हम अपने वीडियो बनाते हैं। ठीक है, तो kidney जब फेल हो जाती है उसके बाद सबसे अच्छा सॉल्यूशन होता है kidney transplant. तो अगर आपका kidney transplant नहीं हुआ है तो आप kidney transplant के बाद की लाइफ के बारे में बहुत कुछ सोचते होंगे, बहुत कुछ सवाल आपके दिमाग में होगा। जब मेरा ट्रांसप्लांट नहीं हुआ था उसके पहले मैं भी बहुत कुछ सोचता था कि kidney transplant के बाद क्या होता होगा, कैसी लाइफ होती होगी, वो सब सोचता था। और उसी में से सबसे एक इंपॉर्टेंट सवाल जो हम सबको सताता है ऑपरेशन के पहले, वो ये है कि क्या kidney transplant के तुरंत बाद हमारा Creatinine नीचे आ जाता है कि फिर कितने टाइम के बाद हमारा kidney काम करने का स्टार्ट करता है, नई वाली kidney जो काम करना स्टार्ट करती है, या फिर Creatinine कितने दिनों में सब कुछ नॉर्मल हो जाता है, वो सारे क्वेश्चंस हमको, वो सारे सवाल हमको होते रहते हैं। ठीक है, तो अब मेरा ऑपरेशन हो चुका है, एक साल से ऊपर का समय हो चुका है, और मेरे साथ kidney transplant के बाद क्या हुआ था वो सारे एक्सपीरियंस मैं हमारे चैनल्स में शेयर करता हूँ। ठीक है, तो ये जो प्रॉब्लम है, ये जो क्वेश्चन है, ये जो सवाल है, उसका आंसर मैं इस वीडियो में देने की कोशिश करता हूं कि kidney transplant के बाद Creatinine का क्या होता है, कितने दिनों में वो नॉर्मल आता है। ठीक है दोस्तों, जब हमारा kidney transplant को ऑपरेशन होता है तब patient की बॉडी में जब donor की kidney डाली जाती है, सारी जो नर्व्स होती है, जो नलियां होती है, वो सब फिट की जाती है, उसके तुरंत बाद kidney काम करने लगती है। ये बहुत ही अच्छी बात है कि नई वाली kidney ऑपरेशन के तुरंत बाद काम करने लगती है। यूरिन का जो फ्लो होता है वो कंटिन्यू हो जाता है, patient का पेशाब शुरू हो जाता है। ठीक है, मतलब कि नई वाली kidney हमारी बॉडी में से ब्लड को साफ करने का काम तुरंत चालू कर देती है। तो ज्यादातर किस्सों में जिसका ऑपरेशन हुआ है वो patient का Creatinine दूसरे दिन में नॉर्मल हो जाता है, दूसरे या मैक्सिमम तीसरे दिन तक वो Creatinine एकदम नॉर्मल इंसान के जितना एक के अराउंड हो जाता है। ठीक है, लेकिन कुछ पेशेंट्स में ऐसा भी होता है कि kidney का जो मतलब बॉडी में जो Creatinine लेवल है वो नीचे आते आते थोड़ा टाइम भी लगता है। कुछ लोगों को हफ्ता लग सकता है, कुछ लोगों को 15 दिन भी लग सकते हैं। ऐसे किस्से बहुत कम होते हैं, 30 या 40% किस्से में ऐसा होता है कि Creatinine को नीचे आने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन ये भी एक नॉर्मल ही माना जाता है। क्यों? क्योंकि हर एक patient की बॉडी अलग अलग होती है, ब्लड अलग अलग होता है, और जो kidney फिट की है वो भी अलग अलग होती है। तो kidney नॉर्मल होने में, नई वाली kidney बॉडी में नॉर्मल होने में थोड़ा टाइम ले सकती है।
तो अगर आपका ऑपरेशन होने वाला है तो ये दिमाग में डाल दो कि आपका ऑपरेशन अच्छा ही होने वाला है। और जब ऑपरेशन हो जाए तब भी अगर Creatinine तुरंत नीचे नहीं आता तो आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं। आपके डॉक्टर पे भरोसा रखिए, अपने आप पे भरोसा रखिए और थोड़ा रिलैक्स रहिए। मैंने देखे है कि kidney transplant के तुरंत बाद जिसका Creatinine नॉर्मल नहीं आता है वो patient अक्सर टेंशन लेने लगते हैं कि क्या मेरा ऑपरेशन सफल हुआ या फेल हुआ। तो ऐसा कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं, बाद में धीरे धीरे होके उसका Creatinine नॉर्मल आ ही जाता है, सब कुछ ठीक हो ही जाता है। ठीक है, तो अगर आपका ऑपरेशन हो भी चुका है और अगर आपको ये प्रॉब्लम हो रही है कि आपका Creatinine ऊपर नीचे हो रहा है तो भी आपको ज्यादा कुछ टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। नई वाली kidney शायद patient की बॉडी में आने के बाद वो सेट होने में, अच्छे से काम करने में थोड़ा सा टाइम ले सकती है। ठीक है, अगर हमारे आंख में कोई कचरा भी गिर जाता है तो हमारी आंख तुरंत रिएक्ट करती है। ठीक है, आंखें लाल हो जाती है, हम आंख मसलने लगते हैं, मतलब हमारी बॉडी को नई वाली चीज से एडजस्ट होने में टाइम लगता है। तो ये बहुत बड़ा एक ऑर्गन है कि नई kidney patient की बॉडी में डाली जाती है तो उसको शायद सेट होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो Creatinine भी ऊपर नीचे हो सकता है, वो नॉर्मल होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, तो इसमें टेंशन की कोई बात नहीं, वो धीरे धीरे नॉर्मल हो ही जाता है। हाँ, आपको डॉक्टर जो बताते हैं वो सारी चीजें फॉलो करनी है, आपको थोड़ा सा रिलैक्स रहना है, दवाई टाइम पे लेनी है, इन्फेक्शन नहीं लगना चाहिए, ये बातें ध्यान में रखनी है। बस यही सब नॉर्मल चीजें आप ध्यान में रखोगे तो नई वाली kidney आपकी बॉडी में ठीक से सेट हो ही जाएगी, तो आपको इस बारे में कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं। तो दोस्तों बस यही मुझे बताना था, क्योंकि मैंने बहुत सारे पेशेंट्स देखे हैं जो ऑपरेशन के बाद बहुत चिंता में रहते हैं कि मेरा Creatinine नॉर्मल नहीं हो रहा, नहीं हो रहा। ठीक है, तो उन लोगों के लिए ही मैंने ये वीडियो बनाया हुआ है। तो बस इसी तरह से हम kidney transplant के बारे में जो भी क्वेश्चंस आते रहते हैं लोगों के दिमाग में, जो लोग कमेंट्स करते हैं, पूछते हैं, तो हम उसके सॉल्यूशन हमारे वीडियो में देते रहते हैं। तो आपके दिमाग में भी kidney transplant के बारे में, kidney फेल्योर के बारे में कोई भी सवाल है, कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हो। हमें जितना भी पता होगा, जिसका कंफर्म आंसर हमारे पास होगा, उसके बारे में हम या तो वीडियो बनाएंगे या फिर आपके कमेंट में रिप्लाई जरूर करेंगे। तो इसी तरह से हमारे चैनल में आप जुड़े रहिए, हमारे वीडियोस देखते रहिए, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.